दो बड़े बड़े जानवरों को आपस में लड़ाकर माहौल को गर्म करने की कोशिश की जा रही है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा Godzilla vs Kong movie के ट्रेलर के बारे में। देखो, अगर आप लोगों ने Godzilla किंग ऑफ मॉन्स्टर या फिर Kong स्कल आइलैंड ये दोनों मूवी नहीं देखी है तो प्लीज जाकर देखो है, क्योंकि ये जो Godzilla vs Kong है इसी का सीक्वल है ये मूवी। और Kong स्कल आइलैंड जो एक मूवी आई थी जिसके अंदर एक Kong की अपनी एक कहानी बताई गई थी, इस बड़े जानवर की अपनी कहानी बताई गई थी कि ये अपनी प्रजाति का अकेला ही बचा है, इसकी प्रजाति की लड़ाई हुई थी, उसके सारे प्रजाति के जो बंदर थे या फिर जितने भी ये थे वो सारे मर गए थे। अब ये अकेला बचा है, इस आइलैंड की सुरक्षा कर रहा है। और जब आप ये दोनों मूवी देखोगे, Godzilla king of monster, Kong Skull Island, तो आप लोगों को ये जो मूवी आ रही है इसको समझने में काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। एक तरीके से आप लोग पहले से पता प्रिपेयर रहोगे कि हाँ यार Kong जो है वो इस आइलैंड से आया हुआ है, यहाँ पर बड़े बड़े क्रिएचर जो है वो यहाँ पर मिलते हैं, तो यहाँ से ये निकाला गया इसकी प्रजाति जो पहले लुप्त हो चुकी थी, कैसे उनके ऊपर अटैक हुआ था। और Godzilla की जब आप ये पहले वाली मूवी देखोगे तो आपको हाँ अच्छे से पता चलेगा कि यार ये Godzilla क्या है, कि मतलब किस टाइप का डायनासोर है, जो भी है, इसकी पावर क्या है, सब चीजें आप लोगों को पहले से पता होंगी, तब आप लोग ये Godzilla vs Kong movie को अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। अब Godzilla vs Kong की थोड़ी बहुत कहानी के बारे में बात कर लेते हैं, जितना इस ट्रेलर को देखकर पता चला है। देखो, अब ये दोनों जो हैं Kong वर्सेस Godzilla आमने सामने आने वाले हैं, फाइट करने वाले हैं, जितना इस ट्रेलर में दिखाया गया। अब एक जो Godzilla है वो बुराई की तरफ है, Kong जो है वो अच्छाई की तरफ है। अब इन दोनों के बीच में फाइट होगी, लेकिन इसके जो मेकर्स हैं इन्होंने केवल यही स्टोरी नहीं रखी, इस स्टोरी को और इंटेंसिफाई करने के लिए एक इनकी मतलब कह सकते हो कि इतिहास भी डाला गया है Godzilla और Kong का, जहां पर यह बताया गया कि दोनों प्रजातियां आपस में लड़ा करती थी, और जो ये प्रजातियां आपस में लड़ा करती थी Kong और Godzilla, उन्हीं की सेनाओं में से दो योद्धा हैं, और अब यहां पर ये आपस में फिर से उसी लड़ाई को वो लड़ रहे हैं। अब देखो यार, जो Kong स्कल आइलैंड वो मूवी थी जो 2017 के अंदर आई थी, वो इतनी ज्यादा मुझे इंटरेस्टिंग नहीं लगी थी, क्योंकि यार जो क्रिएचर होते हैं उसके अंदर इतना ज्यादा इमोशन नहीं कनेक्ट कर पाते, या फिर स्टोरी उतनी मुझे अच्छी नहीं लगी थी। हाँ, एवरेज सी स्टोरी थी, मैं ये नहीं कहूंगा बहुत खराब थी, लेकिन एवरेज सी स्टोरी थी। अब हमें पता है कि Kong versus sorry Godzilla versus Kong में कौन जीतने वाला है, ऑब्वियसली किसकी जीत होने वाली है सबको पता है। लेकिन मेन चीज जो यहां पर है वो ये है कि ये जो जीत है उसको यहां तक ले जाया कैसे जाता है, हमको ऐसे दिखाया कैसे जाता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। अगर ये इंजॉयबल हुई तो यार ये मूवी काफी अच्छी जाएगी। अब वो तो यार मैं पहले से प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि मूवी कैसी होगी या खराब होगी अच्छी, वो तो तब मूवी आएगी तब उसके बारे में वहां बात करेंगे। बट मैं उम्मीद कर रहा हूं कि यार इस मूवी को मतलब मैं अच्छे से एंजॉय कर पाऊं, क्योंकि Godzilla जो मैंने देखी थी मॉन्स्टर किंग ऑफ मॉन्स्टर या फिर मैं Kong स्कल आइलैंड की बात करूं, वो मुझे एवरेज ही लगी थी। और जो मूवी है Kong स्कल आइलैंड, ये द किंग Kong की फ्रेंचाइजी है, मतलब बहुत पुरानी मूवी थी, 1993 या 1995 में जो मूवी आई थी उसी के एडेप्टेशन, उसकी फ्रेंचाइजी ली गई। ऐसी Godzilla जो मूवी थी, मतलब ये सारी की सारी मूवी जो है वो पहले से कनेक्ट हुई हुई है। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।